Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ day time party makeup look. तो अभी समर का टाइम है और काफ़ी हद तक थोड़े बहुत वेडिंग्स अभी चल रहे हैं जो मॉर्निंग टाइम पे भी होते हैं। तो हम लोग को डे टाइम पे पार्टी में जाना होता है तो हम लोग कुछ टाइप का हमको मेकअप चाहिए। तो अभी जो मैंने मेकअप लुक क्रिएट किया है देख सकते हो। तो इस टाइप का मेकअप लुक अगर आपको करना है और सीखना चाहते हैं तो मेरे इस वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको अच्छा लगता है इसी टाइम टाइप के कंटेंट चाहिए या कुछ और भी चाहिए, मेरे से कोई मिस्टेक होती है, गलती होती है, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो हम लोग वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
तो आप देख सकते हैं मेरी स्किन में काफ़ी ज़्यादा पिगमेंट हो रही है, टैन हो रही है। तो मैंने सबसे पहले अपनी स्किन को फेस वॉश कर लिया है। Then मैं अप्लाई कर रही हूँ टोनर। यहाँ मैंने जोविस का कुकुम्बर वाला टोनर यूज़ किया है जो थोड़ा सा कूलिंग इफेक्ट देता है और बहुत ही अच्छा सा टोनर है। उसको मैंने उसके बाद मैंने यहाँ पर मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है जो मेरा फेवरेट है, swistar का मॉइस्चराइज़र। तो मैंने अपने तीन स्टेप कंप्लीट कर लिया है, face wash, toner and moisturiser. Then उसके बाद मैंने यहाँ पर इनशॉट का प्राइमर यूज़ किया है जो ज़रा से क्वांटिटी ली है जिसकी और मैं इसको अपने जहाँ पर ओपन पोर्स होते हैं या कहीं पे आपको पिगमेंट होता है आप वहाँ पर लगाओ, जिससे ओपन पोर्स को क्या करता है ये ईजिली मिनिमाइज़ कर देता है और आपकी इसकी जो इसके बाद जो आपका मेकअप होता है वो बहुत ही फ्लॉलेस होता है एंड मेकअप भी बहुत इवन टोन में होता है, बहुत अच्छा होता है। Then मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी एन वाई का orange colour corrector because because इस बार मेरे डार्क सर्कल थोड़ा दिख रहे हैं एंड थोड़ा बहुत पिगमेंटेशन भी दिख रहा है because मैं अभी कुछ दिन पहले ही ट्रैवलिंग करके आई हूँ तो मेरी स्किन काफ़ी थकी थकी सी हो रही है, मेरे को इतना ज़्यादा स्किन केयर करने का टाइम नहीं मिल रहा है, तो मेरी स्किन काफ़ी पिगमेंटेड हो रही थी तो मैंने कलर करेक्टर लिया है। उसके बाद मैंने ब्यूटी ब्लेंडर को लाइटली पानी में डैप किया है। उसके बाद मैं इससे अच्छे से अच्छे से नहीं, आपको थोड़ा थोड़ा आपको ब्लेंडिंग करना है, आपको कंप्लीट ब्लेंडिंग नहीं करना है because अगर कंप्लीट ब्लेंडिंग करके सारा प्रोडक्ट अगर आप मर्ज कर दोगे तो आपका कलर करेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो आपको लाइटली ब्लेंडिंग करना है। अभी इसलिए ब्लेंडिंग बता रही हूँ because के डे टाइम का मेकअप है, नहीं तो आप फाउंडेशन ऑक्सीडाइज हो जाएगा। Then मैंने यहाँ पर यूज़ किया है मेबलिन का फाउंडेशन पावर स्टे वाला। Then मेरा जो शेड है वो है natural beige 220 and day का टाइम है, ज़्यादा फाउंडेशन यूज़ नहीं करूँगी, एक ही पंप लिया है और इसको चार डॉट लगाते हुए मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंडिंग किया है। बहुत ही लाइट बेस्ड फाउंडेशन किया है। आप चाहते तो एक पंप और ले सकते हो, ऐसा कोई इशू नहीं है, बट मुझे थोड़ा सा नेचुरली रखना चाहिए, नेचुरल रखना था अपने मेकअप को, इसलिए मैंने वन पंप लिया है। आप चाहे तो दो पंप भी यूज़ कर सकते हो। एंड I hope so इस टाइप के मेकअप को आप ज़रूर क्रिएट करोगे। अगर आपको ये मेकअप लुक अच्छा लगता है, मेरी टेक्निक अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है आपने मेरे चैनल को तो प्लीज़ do subscribe. तो आप देख सकते हो मैंने कितने अच्छे से फाउंडेशन को कंप्लीट ब्लेंड आउट कर लिया है। अब मैं अगर आप चाहो तो दो पंप ले सकते हो, बट मेरा एक पंप से काम हो चुका है। Then मैंने यहाँ पर स्विस ब्यूटी का कंसीलर लिया है जिसका शेड है ज़ीरो टू नंबर सैंड। एंड अगर आपकी स्किन से हमेशा दो शेड ज़्यादा ही आप कंसीलर का यूज़ करो जो आपका एज ए हाइलाइटर भी वर्क करेगा, ठीक है। तो उसके बाद मैंने जो आपके गालों का पे जो आप कंसीलर लगाते हो उसको आपको नीचे के साइड ब्लेंडिंग करना है एंड बाकी जहाँ पर भी आपने कंसीलर लगाया है उन सबको डैबिंग मोशन में ही आपको ब्लेंडिंग करना है। मतलब कहीं पे भी आपको ब्यूटी वो कंसीलर को रब नहीं करना है, अदरवाइज़ पैचेस हो जाता है स्किन में। तो आप देख सकते हो मैंने किस टाइप से ब्लेंडिंग किया है। मैंने आई लिड पे भी को भी कवर किया है because इसके बाद मैं अगर आई मेकअप करूँगी तो मुझे अलग से कंसीलर लगाने की नीड नहीं है, ठीक है। डे टाइम का मेकअप है, बहुत ही प्यारा मेकअप हुआ था एंड अभी जितना कैमरे पे नज़र आ रहा है उससे बहुत ही ज़्यादा फ्लॉलेस इसका मेकअप हुआ था। तो आप देख सकते हो मैंने किस टाइप से फाउंडेशन एंड कंसीलर को अच्छे से ब्लेंडिंग किया है। Then मैंने यहाँ पर स्टार्स कंपनी का एच डी पाउडर कॉम्पैक्ट पाउडर जो है उसको उससे मैंने सारे कंसीलर को अच्छे से सेट कर लिया है। इसके बदले आप ट्रांसलेट पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो, बट सेल्फ में मुझे लगता है कॉम्पैक्ट इज़ द बेस्ट जो हर कोई यूज़ कर सकता है। Then मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी कलर एसेंस का ब्राउज़र जिसका शेड है सन किस एंड बहुत ही प्यारा शेड है। आप देख सकते हो मेरा जो ब्राउजिंग हुआ है बहुत ही क्लियर दिख रहा है। मैंने फेस के लिए बड़े ब्रश का यूज़ किया है एंड जो नोज़ कॉन्टोरिंग के लिए मैंने छोटे ब्रश का यूज़ किया है। आप देख सकते हो ये वन साइड ब्राउन्जर हो चुका है तो मेरा नोज़ का शेप कितना प्यारा लग रहा है। आप लोग भी इतना ध्यान रखें कि गर्मियों में क्रीम प्रोडक्ट का यूज़ ना करें, इसलिए मैंने क्रीम कॉन्टोरिंग का यूज़ नहीं किया है इस बार, ओनली मैंने ब्राउन्जर से ही कॉन्टोरिंग किया है। तो मेरा नोज़ देखिए कितना प्यारा लग रहा है, ठीक है। अगर आपके no nose and features highlight होते हैं ना तो आपका मेकअप ऑलरेडी बहुत ही प्यारा दिखने लगता है। तो मैंने ये कंप्लीट कर लिया है अपना ब्राउन्जर से। Then मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी मेबलिन फिटमी का, सॉरी मेबलिन का हाइलाइटर जिसका शेड है मोल्टन गोल्ड। उससे मैं अपने नोज़ हाईलाइटिंग करूँगी। मैं अपने कंप्लीट फेस पे इसी से हाईलाइटिंग करती हूँ। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। बट ये मेरा थोड़ा टूट चुका है अभी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा इसको यूज़ करने लग गई हूँ।
Then आप देख सकते हो मैंने कैसे फॉरहेड पे कंप्लीट नोज़ पे हाईलाइट किया है। Then मैंने यहाँ पर मेरा फेवरेट ब्लशर यूज़ किया, जो पता नहीं मुझे कौन से ब्रांड का है। मैंने इस थोड़ा सा स्माइलिंग फेस बनाते हुए जो मेरा उभरा हुआ चिक था, मैंने उस कंप्लीट एरिया में अच्छे से ब्लशर कर दिया है। बहुत ही प्यारा मेकअप लग रहा था कंप्लीट होने के बाद। तो आप देख सकते हो इसको कंप्लीट लुक। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना, और अगर आपको मेरे मेकअप में कोई गलती नज़र आ रही है या मिस्टेक नज़र आती है तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके बताना। Then मैंने ब्लशर के बाद यहाँ पे हाईलाइटिंग किया है, तो वो भी बहुत ही अच्छा लुक आया है, बहुत ही अच्छा लुक आया। Then मैं उसके बाद यूज़ करूँगी शुगर का एक है पिंक कलर का लिपस्टिक, जो थोड़ा सा डार्क पिंक है। इसका शेड मुझे अभी याद नहीं आ रहा है, अगर मुझे आता है तो मैं इसको नीचे मेंशन ज़रूर कर दूँगी। Then अच्छे से मैंने लिक्विड लिपस्टिक लगाई है। ये जो लिक्विड लिपस्टिक है बिल्कुल भी ड्राई नहीं करता है आपके लिप्स को, आपके लिप्स लिप्स को हाइड्रेट करता है। ये मैट है बट फिर भी आपकी स्किन को बिल्कुल मतलब थोड़ा सा मॉइस्चर है इसके अंदर। तो मुझे ये लिपस्टिक बहुत अच्छी लगी शुगर की, काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आता है बट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। Then मैं आज आपको एक ही आई शेडो पैलेट, मतलब अनास्तिया का आई शेडो पैलेट से मैं मेकअप बताऊंगी, जिसकी प्राइस है मुझे सत्ताईस सौ रुपये की। मुझे जब मैंने परचेज़ किया था तब मुझे टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड में ये मुझे मिला था। एंड काफ़ी इसका मैंने जो ब्राउनिश शेड है, मतलब पिच एंड ब्राउन कलर का मिक्सिंग है, उससे मैंने इसको क्रीज लाइन डिफाइन कर लिया है। दोनों आइज़ में सेम एक ही टाइप का मेकअप करेंगे, मतलब आपको एक साथ मेकअप करना है, कहने का मतलब ये है, जिससे क्या होता है कहीं पर भी आपका कम ज़्यादा नहीं होता है, मतलब दोनों आई मेकअप सेम होता है। आपने देखा होगा कितने जो कितने लोग होते हैं जिनका एक आँख का अलग मेकअप होता है, दूसरे आँखों का अलग। तो आप अगर एक साथ करोगे ना तो ये मिस्टेक नहीं आएगी। Then मैंने यहाँ पर डार्क ग्रीन कलर का, डार्क ब्लू कलर का सॉरी आई शेडो लिया है, जिसके मैंने आउटर कॉर्नर पे लेते हुए उसको ब्लेंडिंग कर दिया है। आप देखो मैंने किस टाइप से ब्लेंडिंग किया है। आप प्रॉपर मेरे मेकअप को अगर आप कॉपी करोगे ना तो आप बहुत ही अच्छे से मेकअप कर पाओगे, because self में भी इतना कट क्रीज करना बहुत मुश्किल होता है, तो आप इजीली कर सकते हो। Then मैंने यहाँ पर गोल्डन कलर का आई आई शेडो लिया है, शिमर बेस है, इसको मैंने फ्लैट ब्रश की हेल्प से इनर कॉर्नर पे लगाया है। तो आप देख सकते हो मेरा जो आई मेकअप है ऐसा लग रहा है कि मैंने आ, cut eye cut crease makeup किया है, मतलब cut eye line eye shadow किया है, बट काफ़ी नो कट क्रीज, मतलब ये कोई कट क्रीज नहीं है, नॉर्मल सिंपल आई मेकअप है और काफ़ी अच्छा गेटअप आया था। यहाँ पर मुझे कलर प्रॉपर पिक नहीं हो रहे मेरे कैमरा में, बट रियल में बहुत अच्छा हुआ था। उसके बाद मैंने एक सिंपल ब्लेंडिंग ब्रश लिया है, जिसके हेल्प से मैंने कंप्लीट आई शेडो को ब्लेंडिंग कर दिया है। और फिर मुझे एक आइज़ में थोड़ा सा आई शेडो कम लगा तो मैंने उसका आउटर कॉर्नर को थोड़ा सा डार्क कर दिया। तो आप देख सकते हो मेरी आइज़ कितनी प्यारी लग रही है। देन मैंने यहाँ पर ब्लू कलर का आईलाइनर को यूज़ किया है बिकॉज़ मैंने ड्रेस ब्लू पहनी थी, तो बहुत ही प्यारा आईलाइनर था। मैंने बहुत ही पतली एंड फाइन लाइन लगाई है बिकॉज़ मुझे थोड़ा सा गर्मियों में लाइट मेकअप ही पसंद है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसको मोटा भी कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। बाकी मेरे को जैसा सिंपल सोबर मुझे मेकअप लाइटली पसंद है, मैंने उस टाइप का मेकअप लुक क्रिएट किया है और ये मेकअप लुक बहुत ही अच्छा लगा था एंड ये डे टाइम के लिए बहुत ही अच्छा मेकअप है। देन मैंने मार्क वन का मेरा आई सॉरी मस्कारा यूज़ किया है, जो बहुत अच्छा मस्कारा है। मैंने कोई आई लैसेस नहीं लगाया है बिकॉज डे टाइम में बहुत हेवी लुक हो जाता एंड मेरा बाल जो है ना बार बार डिस्टर्ब कर रहा है। मैं देन मैंने आज इस इस बार थोड़ा सा न्यू ट्राई किया है। मैंने वाइट कलर का काजल यूज़ किया है और वाइट कलर का काजल से मेरी आइज़ काफ़ी बड़ी और बहुत ही प्यारी लग रही थी। देन उसके बाद मैंने क्या किया, जो मेरा डार्क ब्लू कलर का मैंने आई आउटर कॉर्नर पे जो आई शेडो लिया था उसी से मैंने अंडर आई पे थोड़ा सा ब्लेंडिंग कर दिया, जिससे मेरी आइज़ बहुत ही प्यारी लग रही थी। आप देख सकते हो मेरा फाइनल लुक किस टाइप का लुक आया है। आई होप सो आपको भी अच्छा लग रहा है ये मेकअप। एंड देन उसके बाद मैंने क्या किया, थोड़ा अपने आईब्रो को फिल कर लिया है। आईब्रो के लाइटली फिल किया है बिकॉज़ uh, मेरा जो आईब्रो था ऑलरेडी अच्छी थी, बट मुझे थोड़ा बहुत पाउडर्स आ जाता है ना, तो मैंने लास्ट में थोड़ा बहुत आईब्रो को एक डिफाइन कर लिया। तो यही मेरा रहा मेरा फाइनल लुक। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो please like comment share. Thank you, bye bye.